दोस्तों, क्या आपका भी फोन का बैटरी जल्दी खत्म हो जाता है? आप एक बार चार्ज करते हो, उसके बाद थोड़ी देर Mobile को यूज करते हो, उसके बाद फोन का बैटरी लो हो जाता है। तो यही प्रॉब्लम अगर आपके फोन के बैटरी के साथ हो रहा है तो आज मैं दोस्तों आपको कुछ ऐसे स्मार्टफोन का कुछ सेटिंग बताऊंगा और इन सारे सेटिंग को करके आप आपके फोन के जो बैटरी है उसका हेल्थ को और इंक्रीज कर सकते हो, फोन का जो बैटरी ड्रेन प्रॉब्लम है उसको आप सॉल्व कर सकते हो। तो ये जो सेटिंग है, कौन सा कौन सा सेटिंग है, बस आपको इस video को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। तो दोस्तों आपको फिर से स्वागत करता हूं आपका ही चैनल appsupdate में। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त आपका भाई आसिफ। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलो देखते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड।
तो दोस्तों video को आगे बढ़ने से पहले आपको एक रिक्वेस्ट करता हूं, जो video देख रहे हो आपको इसी खुशी में video को लाइक कर देना है और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके इसके साथ जो बेल है ना, ये ऑल बेल पे आपको दबा के रख देना है। और इसके नीचे जो कमेंट बॉक्स देख रहे हो तो आपको भी दोस्तों यहाँ पे कमेंट कर देना है बैटरी increase battery backup करके, ठीक है। और जैसे ही कमेंट कर दो कमेंट हो जाएगा। उसके बाद आपके फ़ोन में कुछ सेटिंग करना है। अगर आपका फ़ोन का बैटरी आपको लगता है कि जल्दी ख़त्म हो रहा है तो सबसे पहले आपको सोचो मत, बिल्कुल सेटिंग पे चले जाओ। और सेटिंग पे चले जाने के बाद दोस्तों आपको एक सेटिंग मिलेगा हर Android फ़ोन में जिसका नाम होगा बैटरी। जैसे कि मेरे फ़ोन में इस सेटिंग मिल जाता है बैटरी, आपके फ़ोन में भी बैटरी का सेटिंग मिलेगा। और इसमें मिलने के बाद यहाँ पे आपको एक दो तीन चार, चार नंबर पे आप देख पा रहे हो, जैसे कि यहाँ पे एडिशनल फीचर्स, इसी एडिशनल फीचर्स पे आपको क्लिक करना होगा। और यहाँ पे क्लिक कर देने के साथ साथ सबसे पहला जो सेटिंग मिलेगा आपको यहाँ पे बैटरी सेवर का देख सकते हो, जो कि आपका फ़ोन में इसीलिए बैटरी जल्दी ख़त्म होता है क्योंकि यहाँ पे कुछ सेटिंग आपको करना है। तो सबसे पहले आता है turn off mobile data when device is locked, यहाँ पे आपका नेवर रहेगा। इसका मतलब, इसका मतलब ये क्या है, जैसे आप आपका फ़ोन का स्क्रीन को ऑफ करोगे, जैसे आप डाटा को ऑन करते हो, डाटा यूज़ करते हो, तो उस टाइम क्या होता है, जब हम Mobile का स्क्रीन को बंद कर लेते हैं उसके बाद बैकग्राउंड में जो हमारा डाटा है वो कंज्यूम होते रहते हैं और बैकग्राउंड में डाटा चलते रहते हैं, जिसकी वजह से हमारा फ़ोन का बैटरी बैकग्राउंड में जल्दी ख़त्म होता है। तो वो पहला बहुत बड़ा रीज़न है जिसकी वजह से हम क्या करते हैं, बैकग्राउंड में डाटा को बंद करने के लिए भूल जाते हैं। तो उस टाइम क्या होगा, ये बैटरी सेवर का ऐसा एक सेटिंग है जिसका सेटिंग का नाम होगा turn off mobile data when device is locked. यहाँ पे नेवर रहेगा, आपको बस नेवर को हटा के इन फाइव मिनट कर दो। और अब क्या होगा, इन फाइव मिनट पे जो भी आप डाटा को ऑन करते हो, ऑन करके अगर आप स्क्रीन को बंद कर दोगे, बंद करने के बाद पाँच मिनट जाएगा, पाँच मिनट के बाद जो है डाटा जो है, अभी देखो Mobile का डाटा अभी भी ऑन है, डिस्प्ले ऑफ किया था, देखो Mobile का डाटा ऑफ ऑन है। तो इसीलिए कभी-कभी Mobile का बैटरी जल्दी ख़त्म हो जाता है। तो इसीलिए ये जो है turn off mobile data in पाँच मिनट, जैसे पाँच मिनट ऑफ करके रखोगे फ़ोन का स्क्रीन को, उसके बाद अपने आप डाटा ऑफ हो जाएगा, फिर बैटरी भी बच जाएगा।
उसके बाद clear cache when device is locked, ये एक सेटिंग है। ये सेटिंग आखिर क्या है जैसे बता देता हूँ। जैसे हम अभी इस सेटिंग को आए, यहाँ पे जैसे इसमें क्लिक करते हैं तो एक यूट्यूब ऐप चला रहा था और एक गैलरी देख रहा था, तो ये जो बैकग्राउंड में चल रहा है ना वो कंज्यूम होते रहता है, जिसकी वजह से आपका फ़ोन के बैटरी जल्दी ख़त्म होता है। तो ये जो है ना ये कैच ऑटोमेटिकली क्लियर कर देगा। और ये सेटिंग यहाँ पे यही है, इस सेटिंग का नाम clear cache when device is locked. इसको बस इन वन मिनट पे कर दो। इन वन मिनट पे क्या होगा, जैसे हम अभी यहाँ पे क्लिक किया ये ऑटोमेटिकली अभी ऐसे हटाते हैं, लेकिन वो ये ऐसे ऑन करके रखोगे तो ऑटोमेटिकली ये हट जाएगा। सिर्फ जिस ऐप में रहोगे वही ऐप का बैकग्राउंड में डाटा खाएगा और बैकग्राउंड में बैटरी कंज्यूम होगा, ठीक है। तो इसीलिए ये सेटिंग पे आपको इन वन मिनट कर देना है। उसके बाद आजकल आप आपके फ़ोन में फाइव जी डाटा चला रहे हो, फाइव जी मोबाइल है आपके पास, तो एक सेटिंग यहाँ पे भी ऑन करना है जिसका सेटिंग का नाम होगा फाइव जी बैटरी सेवर। तो ये बहुत लोग नहीं जानते हैं, तो बस आपको ये ऑन कर देना होगा। और यहाँ पे देख पा रहे हो जो कि make five G connectivity less power connect, power consuming, जैसे कि देख पा रहे हो लेस पावर मतलब कि मोबाइल का पावर कम लेगा, बैटरी भी कम जाएगा। ये बहुत ही ज़रूरी सेटिंग है दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों इसके साथ और एक ज़रूरी सेटिंग है जिस सेटिंग का नाम होगा एडिशनल सेटिंग में शेड्यूल पावर ऑन ऑफ। ये बहुत ही ज़रूरी सेटिंग है दोस्तों। इस सेटिंग से आखिर होगा क्या, मैं आपको बताता हूँ। जैसे हम रात को मोबाइल को यूज़ करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे एक सेटिंग मिलता है जिस सेटिंग का नाम है शेड्यूल पावर ऑन ऑफ। ये आखिर सेटिंग है क्या, जैसे हम रात को सोते हैं कि आप रात को रोज़ एक बजे सोते हो तो एक बजे के बाद से लेके आपका फ़ोन तो आप यूज़ नहीं करते हो, पिछले आ, आप उस टाइम पाँच घंटे छः घंटे सोते हो, तो उस टाइम आपका फ़ोन क्या होता है ऑटोमेटिकली ऑन रहता है। और ऑन होने के बाद मोबाइल का जो बैकग्राउंड में प्रोसेसर है वो एक्टिव होते रहते हैं, जिसकी वजह से आपका फ़ोन का बैटरी जल्दी ख़त्म होता है। तो आपको ये एक सेटिंग करना है जिस सेटिंग का नाम होगा शेड्यूल पावर ऑन ऑफ। आप जो है मान के चलो रात को बारह बजे सोता हो, सोते हो या एक बजे सोते हो, अगर बारह बजे सोते हो तो एक बजे टाइम लगा दो तो एक बजे अपने आप ऑफ हो जाएगा। फिर सुबह अगर आठ बजे उठते हो तो सात बजे लगा दो टाइम, टाइमिंग लगा दोगे तो आठ बजे से पहले एक घंटे पहले मोबाइल ऑन हो जाएगा। ये मैं खुद करता हूँ। जैसे कि यहाँ पे इस सेटिंग को आपको ऑन करना है, ऑन करते ही आपको मिल जाएगा पावर ऑन टाइम और पावर ऑफ टाइम। जैसे कि यहाँ पे अगर आप इसको ऑफ कर दोगे तो इस तरफ से रहेगा, देखो जैसे इसको क्लिक करते हो तो इस तरफ से रहेगा, तो आपको पावर ऑफ टाइम और पावर ऑन टाइम देख रहे हो। पावर ऑन टाइम आपको करना क्या होगा, सबसे पहले ऑन कर देना होगा। और जैसे कि मैं सुबह आठ बजे तक सो उठ जाता हूँ तो इसीलिए मैं टाइमिंग लगाया, आठ बजे उठता हूँ इसीलिए सात बजे टाइमिंग लगा दिया। तो आपको एक घंटे पहले टाइमिंग लगा देना है जितने बजे उठते हो, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखो टाइमिंग लगा सकते हो। उसके बाद ये मैंने रिपीट एवरी डे कर दिया। उसके बाद पावर ऑफ टाइम मैं रात को लगभग तीन बजे तक सो जाता हूँ, तो इसीलिए मैंने लगभग एक दो बजे सो जाता हूँ, तो इसीलिए मैंने पावर ऑफ टाइम ढाई बजे कर दिया। मतलब हर रोज़ जैसे ढाई बजेगा उसके बाद अपने आप मोबाइल ऑफ हो जाएगा। और फिर यहाँ पे ये रिपीट एवरी डे कर दिया और जैसे ही सुबह सात बजेगा तो अपने आप ऑन हो जाएगा। तो इस बीच में चार पाँच घंटा पे जो भी रहेगा वो मोबाइल ऑफ रहेगा और आपका बैटरी भी फ़ोन का बच जाएगा। तो ये बहुत ही ज़रूरी सेटिंग है दोस्तों, ये अभी आपको कर लेना है, ठीक है। ये कुछ जो सेटिंग बताया ये सेटिंग अभी कर लो। उसके बाद का जो सेटिंग है दोस्तों ये भी बहुत ही ज़रूरी सेटिंग है।
अगर आपका फ़ोन का बैटरी का बैटरी का बैकअप इंक्रीज कर सक, करना चाहते हो तो इसके लिए सबसे पहले आपके फ़ोन के अबाउट फ़ोन या अबाउट डिवाइस इस तरफ से लिखा रहेगा, तो इसी अबाउट फ़ोन या अबाउट डिवाइस पे क्लिक करना होगा। उसके बाद दोस्तों तो यहाँ पे आपको एक आ, सेटिंग मिलता है जिसका नाम होगा ओएस वर्जन, और किसी किसी फ़ोन में डे, आ, डेवलपर करके मिलता है, किसी किसी फ़ोन में बिल्ड नंबर करके रहेगा, ठीक है। वर्जन में क्लिक करने के बाद जैसे अभी मैं वर्जन में क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा, देखो इस तरफ से you are now three steps इस तरफ से आएगा, या आपको आएगा बिल्ड नंबर, तो इसी बिल्ड नंबर पे आपको दबाना है। उसके बाद आएगा यू आर नाउ डेवलपर, ये सेटिंग बहुत ही ज़रूरी है, ये डेवलपर सेटिंग ऑन होगा। उसके बाद बैक कर देना होगा, फिर आपको नीचे आना होगा। आने के बाद एक सेटिंग मिलेगा, इसका सेटिंग का नाम होगा एडिशनल सेटिंग, तो इसी एडिशनल सेटिंग पे आपको क्लिक कर देना होगा और कर देने के साथ साथ यहाँ पे नीचे आ जाना होगा। तो यहाँ पे एक सेटिंग मिलेगा जिस सेटिंग का नाम होगा डेवलपर ऑप्शन, तो इसी सेटिंग को यहाँ पे क्लिक कर देना है। कर देने के साथ साथ इस तरफ से आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे जैसे ये डाबिंग लिखा है डेबिंग, और आपको यहाँ पे लिखा रहेगा नेटवर्क, ठीक है। आपको नेटवर्क ढूंढना है, नीचे आके नीचे आना है और ये देखो नेटवर्किंग मिल गया। देख सकते हो ये जो नेटवर्किंग है यहाँ पे एक सेटिंग मिलता है जिसका नाम है वाईफाई स्कैन थ्रोटलिंग। दोस्तों ये सेटिंग अभी मेरा ऑन है, आपका शायद ये ऑफ रहेगा। इस सेटिंग से होगा क्या, रिड्यूस बैटरी ड्रेन, मतलब जो बैटरी ड्रेन होता है आपका बैटरी जल्दी ख़त्म होता है वो रिड्यूस कर देगा, वो ड्रेन होने से बचाएगा और इम्प्रूव्स नेटवर्क परफॉर्मेंस, मोबाइल का नेटवर्क का स्पीड भी बढ़ाएगा। तो ये अगर आपका ये ऑफ है ना, इसको बस इस तरफ से ऑन कर देना है, ठीक है। <clears throat> ये सेटिंग अभी ऑन कर लो, उसके बाद जो है आपका जो मोबाइल के बैटरी जल्दी ख़त्म होता है तो वो भी कम हो जाएगा, बैटरी ड्रेन प्रॉब्लम्स कम हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों और एक प्रॉब्लम की वजह से आपका फ़ोन का बैटरी जल्दी ख़त्म होता है, और वो प्रॉब्लम क्या है, आपको आपका फ़ोन का सेटिंग पे जाना होगा। फ़ोन का सेटिंग पे जाने के बाद आप यहाँ पे लोकेशन सर्च करो, लिख दो L O C A T I O N, location लिख के आप सर्च कर दो, ठीक है। और सर बहुत लोग इसी में क्लिक करते हैं, देखना यहाँ पे इस तरह का लोकेशन करके एक नीचे आओगे तो दिख जाएगा, तो इसी लोकेशन पे क्लिक करना होगा। और यहाँ पे एक लोकेशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक सेटिंग मिलेगा लोकेशन सर्विस, तो आपको इसी लोकेशन सर्विस पे क्लिक करना होगा। और कर देने के बाद यहाँ पे एक सेटिंग मिलेगा जिसका नाम होगा वाईफाई स्कैनिंग। और ये लोकेशन में जैसे आप डाटा को ऑन करोगे तो ये वाईफाई स्कैनिंग और ब्लूटूथ स्कैनिंग करता रहेगा आपके फ़ोन के बैकग्राउंड में, जिसकी वजह से आपका फ़ोन का बैटरी का जो हेल्थ है ना वो जल्दी कम हो जाता है और बैटरी बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पे यूज़ होता है। तो इसीलिए वाईफाई स्कैनिंग इस ये ऑन रहेगा, इसको बस बंद कर देना है, इसका कोई काम नहीं है। उसके बाद ब्लूटूथ स्कैनिंग इसको भी आपको बंद कर देना है, इसका भी कोई भी काम नहीं है, ठीक है। बस आपको ये सेटिंग कर लो और फिर देखो आपका फ़ोन का बैटरी का कुछ इफेक्ट आता है कि नहीं, आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना।
तो दोस्तों जैसे कि अभी मैंने ये जो कुछ सेटिंग बताया, इन सेटिंग को आप आपके फोन में अभी कर लो, उसके बाद जो बैटरी का ड्रेनिंग प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। बैटरी अगर जल्दी खत्म होता था वो भी सॉल्व हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया ना, वीडियो से थोड़ा भी हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके उसके साथ जो बेल है ना वो ऑल बेल पे दबा के जरूर रख देना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे दोस्तों आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहो, जय हिंद।